ये सब्जेक्ट नहीं है, ये एक रोजी रोटी है। घर आते थे, पैसे देते ना नानी, जब हम कहते हैं नहीं लेना नहीं लेना, फिर हम ले भी लेते हैं। तो क्या पापा हमको डेढ़ करोड़ नहीं दे सकते? अंधेरा सा कमरा है, पापा अपनी इजी चेयर वो होती है ना, वो ऐसे ऐसे जो अमीरों के घर में होती है, बात गाउन पहना हुआ है, इजी साथ में ग्लास पड़ा हुआ है। हेलो बच्चों, नमस्कार सभी को, स्वागत है आप सभी का science and fun पर, जहां टीचर्स आपको दिल और दिमाग दोनों से पढ़ाते हैं। तो आज से हम लोग शुरू कर रहे हैं अपनी एक प्यारी सी जर्नी, एक प्यारे से सब्जेक्ट को समझने के लिए। देखो, अगर आप लोगों ने आने वाले कुछ दिन ये सारे लेक्चर्स देख लिए तो आपको इस सब्जेक्ट से प्यार हो जाएगा। एक्चुअली ये सब्जेक्ट नहीं है, मैं अपने पास्ट में भी कई जगह ये बात बोल चुका हूं, ये सब्जेक्ट नहीं है, ये एक रोजी रोटी है। ये आपके घर में खाना देगी, लिटरली ये कईयों के घर में खाना देती है। प्रैक्टिकल नेचर का टॉपिक है भैया, सबसे इंपॉर्टेंट कॉमर्स स्ट्रीम का जो सबसे पावरफुल सब्जेक्ट है वो accountancy है, ठीक है जी। तो एक लेक्चर मैंने लिया था इससे पहले, तो प्लीज उसको जाकर देखना, लाइव लेक्चर था एबीसी ऑफ अकाउंट्स, कि why we are learning this subject, हम इस सब्जेक्ट यानी accountancy जैसे इस सब्जेक्ट को पढ़ क्यों रहे हैं, ठीक है ना। तो वहां मैंने बहुत सारे इसके फीचर्स के बारे में बताया था, जिसमें सबसे बड़ा फीचर था ये सिस्टमैटिकली चीजों को रिकॉर्ड करता है। अब एक शब्द होता है बच्चों accountancy, अभी हम इस चैप्टर पर आएंगे, क्या है चैप्टर, क्या है लेक्चर। तो हमने एक बात जाननी है कि ये जो सब्जेक्ट है हमारे बिजनेस में होने वाली हर एक ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड करता है, समराइज करता है, क्लासिफाई करता है, बहुत सारी चीजें करता है, हम जानेंगे, हम जानेंगे, ठीक है ना। तो इन सब चीजों को रिकॉर्ड करने के लिए, इन सब चीजों को रिकॉर्ड करने के लिए एक स्किल की आवश्यकता पड़ती है। उस स्किल का नाम accountancy होता है। भाई रिकॉर्ड तो दूध वाला भी कर रहा है, रिकॉर्ड तो किराने वाला भी कर रहा है, लेकिन आज आपके छोटे भाई बहन को या आप ही को पांच सौ रुपए पॉकेट मनी दे दी जाए तो आप भी बेटा रिकॉर्ड करने लग जाओगे अपने खर्चे। लेकिन वो एक अनसिस्टमैटिकल रिकॉर्डिंग है, वो एक स्किल के बिना किया गया रिकॉर्डिंग है। तो ये सब्जेक्ट आपको एक स्किल देगा, एक नॉलेज देगा कि आप एक सिस्टमैटिक तरीके से, यानी जैसे अकाउंटेंट रिकॉर्ड करते हैं वैसे कैसे करेंगे, और एक एग्जैक्ट प्रॉफिट एंड लॉस कैसे कैलकुलेट होगा। अभी मोटा मोटा ये समझ लो। लेकिन कुछ भी पढ़ने से पहले आपको और मेरे को अपनी भाषा एक करनी पड़ेगी। इस सब्जेक्ट के अंदर बहुत सारी टर्म्स, बिल्कुल एकदम बेसिक है, जैसे बचपन में आप लोगों ने एबीसी सीखा था ना, वैसे यहां पर आप लोग इतना ही बेसिक से शुरू करना पड़ेगा।
तो आपको और मेरे को अपनी भाषा सेम करनी पड़ेगी। सर भाषा आप हिंदी में बोल रहे हो, आप इंग्लिश में बोल रहे हो, हमें समझ में आ रहा है सर, लेकिन बेटा कुछ ऐसी टर्म्स होंगी जो आपके ऊपर से निकल जाएंगी। Debtor, creditor, solvent, insolvent, drawings, अब बहुत सारी टर्म्स है यार, बहुत सारी टर्म्स है। तो जब भी मैं आपको कुछ चीज समझाने निकलूंगा और वो टर्म्स का इस्तेमाल करूंगा तो आपको आधी बातें समझ में ही नहीं आएंगी। तो इसलिए हमारे सिलेबस के अंदर भी एक चैप्टर रखा गया, जिस चैप्टर का नाम है प्यारे बच्चों basic accounting terms. कुछ accounting terms होती हैं जिसको समझना बहुत जरूरी होता है। ये टोटल टर्म्स वैसे तो भैया अनगिनत है। आज की डेट में अगर मैं भी कोई भी किताब, नई किताब लेकर बैठूं तो मुझे एक नई टर्म समझ में आ जाएगी। जैसे फॉर एग्जांपल मैंने कभी कॉर्पोरेट जगत की अकाउंटिंग नहीं की थी, लेकिन, लेकिन अब जैसे हम लोग शार्क टैंक देखते हैं तो वहां पर एबिटा वर्ड आया, हमें पता था एबिटा, लेकिन हम, हम एबिटा को स्टूडेंट लाइफ में एबिटा नहीं कहते तो कुछ और कहते थे। अब आप बोलोगे सर एबिटा क्या होता है बता दो। मैं अपने पेड बैच के अंदर पहले लेक्चर लेने गया था तो एक बच्चा कहता सर एबिटा के बारे में बात करो। अरे बेटा एबिटा इतना जल्दी पढ़ने वाला टॉपिक नहीं है। तो मैं आपको ये समझाना चाह रहा हूं कि आज भी अगर मैं शार्क टैंक देख रहा हूं या आज भी मैं अगर कोई चीजें, अ, कोई, कोई एक नई किताब पढ़ रहा हूं, इकोनॉमिक्स टाइम्स पढ़ रहा हूं, तो वहां पर भी कुछ एक ऐसा शब्द आ जाता है जो मुझे नहीं पता होता। तो ये वास्ट टॉपिक है, रोज कुछ ना कुछ सीखोगे। जैसे डॉक्टर अपनी प्रैक्टिसिंग में रोज एक नया केस सीखता है, वैसे ही एक अकाउंटेंट भी अपनी लाइफ में एक नए केसेस डेली उसके सामने आते हैं। ये भी एक प्रोफेशनल स्टडीज है। जैसे डॉक्टर है, वकील है, इंजीनियर है, वैसे ही चार्टर्ड accountancy यानी एक अकाउंटेंट है। तो बेसिक टर्म्स आपको सीखनी पड़ेंगी। बेसिक टर्म्स कितनी सीख लें कि हमारी गाड़ी स्टार्ट हो जाए, फिर तो रोज सीखते ही रहेंगे। आंसर इज 30 से लेकर 32 टर्म्स। आपको इस चैप्टर के अंदर मोटा मोटा 30-32 टर्म सीखनी है। अगर वो आपने एक बार सीख ली, फिर आप, आप कोई भी चैप्टर पढ़ना शुरू कर सकते हो। आप कोई भी प्रैक्टिकल नेचर, देखो मैं फिर कहूंगा बेटा इस सब्जेक्ट को सब्जेक्ट मत मानना, चैप्टर में इसको डिवाइड मत करना, रोज मतलब आपको क्यूरियस होके पढ़ना है कि यार मजा आ गया आज पढ़कर। और मैं अपने पेड बैच में या ऑफलाइन के अंदर भी ये बात हमेशा कहता हूं, कह रहा हूं, बड़े दिनों से कह रहा हूं कि आपको बेटा ओपन माइंडेडली इस टॉपिक को पढ़ना पड़ेगा। आपको आंख कान नाक मुंह खोलकर जब भी बाहर जाओ आसपास देखो कि जो आज सीखा वो आसपास कहां लग रहा है। ठीक है जी, तो शुरू करते हैं प्यारे बच्चों। तो आज हम सीखेंगे basic accounting terms, लेकिन हमारी जो accountancy होती है वो बिजनेस पर लगती है और आपने कभी बिजनेस नहीं किया। बिजनेस देखे होंगे, दुकान देखी होगी, समझ रहे हो, मॉल देखा होगा, बिजनेस के बारे में सुना होगा, टाटा बिरला अंबानी शार्क टैंक, समझ रहे हो, लेकिन कभी उसको जिया नहीं है। कभी उसको, जैसे पापा का भी बिजनेस हो सकता है, लेकिन कभी उसको आपने जिया नहीं है। तो हम यहां पर क्या करने वाले हैं, हम यहां पर science and fun edtech limited जो प्राइवेट लिमिटेड है, एडटेक फर्म है, ओएसआर अकेडमी जो मेरी एक ऑफलाइन सेंटर्स है, आपका एक फेक बिजनेस खोल लेते हैं। यहां पर एक बड़ा ही प्यारा बिजनेस हम खोलते हैं। आजकल चाय का बिजनेस बहुत चला हुआ है, बहुत ज्यादा उसमें, तो चाय फाई कैफे।
ये चाय सुट्टा बार, एमबीए चाय, ये बहुत बाद में आया। When I was in let's say, मतलब लेट्स से नहीं, मैं सिक्स सेवन स्टैंडर्ड में था। चाय के शौकीन बचपन से थे। मेरे मामा जी को चाय बड़ी पसंद थी, हर दो मिनट बाद चाय बनती थी हमारे घर में। तो उस समय हमारी कनाडा में एक मासी रहती थी, वो कहती थी हमारे यहाँ वाईफाई चलता है। हमारे इंडिया में वाईफाई उतना ज़्यादा हुआ नहीं था, बहुत कॉर्पोरेट जगत पे ही वाईफाई होता था। एक ऐसा एरिया जहाँ पर फ्री में इंटरनेट मिल रहा है उन लोगों को, मतलब इंटरनेट जोन। पहले क्या होता था, फोन में अंदर रिचार्ज कराना पड़ता था वाईफाई, वो आपका इंटरनेट आता था, बड़ा महंगा होता था। फिर जियो आया, उसके बाद सब कुछ ठीक हो गया। तो ये ये एक थॉट प्रोसेस मेरे पास बहुत पहले का था कि एक चाय का, मेरे मामा जी और मेरा बहुत था कि हम चाय की ऐसी दुकान होनी चाहिए जहाँ एक छोटी सी किताबों का सेक्शन होना चाहिए, जहाँ पर कुछ खाने को मिले, चाय मिले, कॉफ़ी मिले, चाय की वैरायटीज़ मिले, अदरक वाली चाय, मसाला चाय, मलाई वाली चाय, तो ये मिले और प्लस लोगों को वाईफाई मिले, जहाँ बैठकर स्टारबक्स वाला सपना था कि जहाँ पर लोग अपना कॉर्पोरेट जगत के लोग भी आए, आम जनता भी आए और ऐसा। तो मैंने इसका नाम बहुत बाद में जाकर, ऑब्वियसली बात है सिक्स सेवन स्टैंडर्ड के बच्चे का इतना दिमाग नहीं चलता, लेकिन जब मैं थोड़ा बड़ा हुआ, ट्वेल्थ में आया या उसके बाद जब मैं आया, तो मैंने इस कैफ़े का नाम रखा चाय फाई कैफ़े, चाय विद वाईफाई, चाय फाई कैफ़े, ये मेरा नाम दिया गया। इसकी आप फ्रेंचाइजी ले सकते हो, ठीक है जी, मतलब मुझे उस कॉन्ट्रोवर्सी में नहीं पड़ना है। तो भैया, तो मान लेते हैं एक चाय फाई कैफ़े हम लोगों ने खोला। आप कोई भी बिजनेस खोल सकते हो, आपको एक फेक बिजनेस खोलना पड़ेगा। और जो भी मैं स्टोरीज आपको बता रहा हूं ये आने वाले हर एक लेक्चर में लगेगी, तो गौर से इस स्टोरी को सुनना है, बड़ी इंटरेस्टिंग सी स्टोरी है। आपकी स्टोरी ले लेते हैं, मान लेते हैं आपका नाम है राम। अब राम, जब भी हम कोई नाम सुनते हैं तो हमारा नाम, हमारा दिमाग में राम, सीता ऐसे ही क्यों आता है? क्योंकि भगवान के नाम है। तो हमने यहां पर नाम ले लिया आपका राम, ठीक है जी, आपका कुछ भी नाम है आप अपना नाम यहां पर लिख लेना। तो राम का बचपन का सपना था कि वो चाय फाई कैफे खोले, जबकि पापा केमिकल बिजनेस के बहुत बड़े टाइकून हैं, फैक्ट्री हैं, फैक्ट्री हैं, समझ रहे हो। लेकिन इसका था कि नहीं, मैं अपने पाँव पे खड़ा होना चाहता हूं और ये वाला काम करना चाहता हूं, क्योंकि अम्मी जान कहती थी कि कोई धंधा छोटा नहीं होता, समझ रहे हो। तो चाय फाई कैफे खोलने का हमारा एक वो था, राम का सपना था। तो एक दिन वो बड़ा हो जाता है, ग्रेजुएट हो जाता है, वो जाता है पापा के पास, कहता है कि मुझे चाय फाई कैफे खोलना है। वो एस्टिमेट करके जाता है कि इस इस कैफे को खोलने के लिए उसको चाहिए दो करोड़ रुपया, क्योंकि ये आम कैफे नहीं खोल रहा, ये बहुत पॉश कैफे खोलेगा। दो करोड़ रुपए इन्वेस्टमेंट है, स्टार्टिंग इन्वेस्टमेंट नहीं करना चाहता है। मान के चलते हैं ना यार, अब कमेंट में ये मत बोल दो दो करोड़ में तो पता नहीं क्या क्या हो जाता है, तो मान लेते हैं दो करोड़ कि वो वाला बंदा तो ट्वेंटी फाइव लाख में फ्रेंचाइजी देता है, ठीक है, तो ऐसा मत बोलो। लेकिन अभी क्या है, दो करोड़ रुपया, दो करोड़ रुपया मान लेते हैं स्टार्टिंग इन्वेस्टमेंट है, ठीक है जी, बहुत पॉश सा इन्वेस्टमेंट खोलेंगे।
तो उसका बचपन का सपना था, तो बचपन से ही वो इसके लिए पैसे जोड़ रहा था। तो 50 लाख रुपया, स्टोरी ढंग से समझना, आने वाले बहुत जगह काम आने वाली है। तो 50 लाख रुपए उसने क्या किया, जोड़ के रखा हुआ था। दादी, नानी, फूफा, मामा, जब भी उसको जब भी उसको घर आते थे पैसे देते ना नानी, जब हम कहते हैं नहीं लेना नहीं लेना, फिर हम ले भी लेते हैं, तो वो वाले पैसे उसने अपने पास रखे हुए थे और आज तक उसने अपने पास 50 लाख रुपए जोड़ के रखे हुए थे। भैया पहले से सपना था, लेकिन अभी भी अगर आप देखो तो 1.5 करोड़ रुपए की आवश्यकता है। मेरे बताने से पहले यह बताओ कि आप 1.5 करोड़ रुपए कहां से लाओगे। मैं 3 तक गिनूंगा, 1 2 3। बहुतों के मन में आया होगा सर बैंक से लोन ले लेंगे, क्योंकि ये ऑफलाइन के अंदर या जो लाइव मैं बच्चों को पढ़ाता हूं पेड बैच के अंदर, वहां पर भी यही कमेंट आया था या बच्चों ने बोला था कि सर हम बैंक चले जाते हैं लोन ले लेते हैं। लेकिन बहुत कम बच्चे ये बात सोच पाते हैं कि पापा बिजनेस टाइकून है, पापा की केमिकल फैक्ट्री है, तो क्या पापा हमको 1.5 करोड़ नहीं दे सकते? बिल्कुल दे सकते हैं, एटलीस्ट ट्राई तो कर सकते हैं। पापा को धक्का तो लगेगा कि मेरा अरबों रुपए का बिजनेस है और तू चाय की दुकान खोलेगा। तो राम जाता है पापा के पास, अंधेरा सा कमरा है, पापा अपनी इजी चेयर वो होती है ना, वो ऐसे ऐसे जो अमीरों के घर में होती है, बात गाउन पहना हुआ है, इजी, साथ में ग्लास पड़ा हुआ है, और पापा ऐसे कर रहे हैं, समझ रहे हो, एक किताब पढ़ रहे हैं। जाता है राम खौफ में, कहता है पापा मैं अपना बिजनेस खोलना चाहता हूं। पहले तो बहस हुई थोड़ी देर, फिर पापा कहते ठीक है, आइडिया अच्छा लग रहा है तेरा, तो तू ये बिजनेस खोल ले। कितने भाई, तो खोल ले जाके, मुझे क्यों बताने आ रहा है फिर, जब तुझे चलना ही मेरे अगेंस्ट है तो। तो 2 करोड़ रुपए पापा चाहिए, 50 लाख मेरे पास है, प्लीज 1.5 करोड़ दो ना। पापा ने कहा ठीक है यार। पापा जाते हैं अपना वार्डरोब खोलते हैं, मैंने कहा ना बिजनेस टाइकून, घर में पैसा ही पैसा है, एक ब्रीफ केस खोलते हैं और 1.5 लाख रुपए बिछा कर दे देते हैं उसको। अगर आप राम होते तो आप क्या बोलते? आप बोलते ना you are the best dad of the world, जो भी इंग्लिश में आपके शब्द हैं, पापा बहुत बढ़िया हो, जो भी है, आप कहते हुए बाहर जा रहे थे। पापा ने कहा बेटा रुक, अबाउट टर्न, ये जो तेरे को मैंने 1.5 करोड़ रुपए दिया है ना, इसको कंधे पे बोझ लेकर जीना, ये मदद नहीं की मैंने तेरी, ये तेरे को मुझे वापसी देना पड़ेगा। आज दे दे, कल दे दियो, अगले हफ्ते, महीना, साल, 2 साल, 10 साल, कोई ब्याज नहीं देना, लेकिन तेरे को ये पैसा वापसी करना पड़ेगा। उस समय हल्का सा दिल टूटा राम का, लेकिन उसको ये बात समझ में आ गई कि अगर मैं चाचा ताऊ फूफा से लेता तो भी बात खराब हो जाती, और अगर मैं दोस्तों से लेता तो भी मुझसे ब्याज लेते, बैंक जाता तो कुछ गिरवी भी रखवाना पड़ता और ब्याज भी देना पड़ता। लेकिन ये अपने पिताजी ने, हमारे अपने बाप ने हमारी कम से कम मदद तो कर दी, 1.5 करोड़ रुपए दे तो दिया, ठीक है। लेकिन पापा का मोटिवेशन ये था कि भैया कमाएगा तभी तो दे पाएगा, तो उसको बूस्टअप करने के लिए भैया कंधों पे बोझ लेके जीना है, तो पापा ने लोन दे दिया, फादर ने लोन दे दिया। बात समझ में आई प्यारे बच्चों? पापा ने लोन दे दिया।
ठीक है, ओके। अब आपके पास दो करोड़ रुपए इकट्ठे हो गए, आपके पास दो करोड़ रुपए इकट्ठे हो गए। अब दो करोड़ रुपए इकट्ठे होने का बिजनेस शुरू करना है। बिजनेस शुरू करने के लिए क्या करनी है? शॉपिंग। अपने मन में सोचते रहो कि क्या क्या आप खरीदोगे। सबसे पहले आप गए एक जगह पर लैंड एंड बिल्डिंग खरीदने, ठीक है जी, लैंड एंड बिल्डिंग खरीदने, एक एरिया खरीदने गए। तो आपने एक बहुत अच्छी सी दुकान और एक पीछे से छोटा सा आपने एक जहां पे खाना बनेगा एक वो भी खरीद लिया। तो लैंड एंड बिल्डिंग सॉर्ट हो गई, ठीक है जी। उसके बाद आप गए चाइना से, या अपने आजकल तो खैर मेक इन इंडिया का प्रोग्राम चल रहा है, तो आपने हिंदुस्तानी मशीनें खरीदी। मशीनें कैसी? जो चाय बनाएगी, जो चाय को गर्म करेगी, समझ रहे हो, कॉफी मशीन भी चाहिए होगी, सैंडविच मेकर चाहिए होगा, microwave oven, OTG, pizza maker, क्योंकि सिर्फ चाय थोड़ा ना बेचेंगे हम, तो सब कुछ बेचेंगे, समझ रहे हो। तो हमने मशीनरी भी खरीद ली। अब मशीनरी तो खरीद ली, उसके बाद हम लोगों ने फर्नीचर भी खरीद लिया। भाई लोगों को बैठाएंगे कहाँ? बढ़िया बढ़िया लैम्प शेड्स, समझ रहे हो, इंटीरियर बहुत क्रिस्प रखा, ठीक है ना, एक सूदिंग सा एनवायरनमेंट दिया कि माहौल बनेगा, गाने लगाए, स्पीकर जेबीएल के स्पीकर लगाए और वहां मद्दा मद्दा सा म्यूजिक चलेगा। तो फर्नीचर एंड फिक्सचर कहते हैं बेटा। हैंडराइटिंग प्रॉब्लम रहेगी तो मैं ठीक कर देता हूं, क्योंकि मैं भावनाओं में बह जाता हूं जब भी मैं ये सब्जेक्ट पढ़ाता हूं। तो, तो ये आया बेटा फर्नीचर, थोड़ा स्लो चल लो लेकिन बढ़िया चलो, एंड फिक्सचर्स, एंड फिक्सचर्स, ठीक है जी, ओके। उसके बाद फिक्सचर्स का मतलब क्या होता है? वही जैसे लाइटिंग्स और उनको फिक्सचर्स कहते हैं, फर्नीचर जिसके ऊपर आप बैठते हो, ठीक है। उसके बाद आपको चाहिए रॉ मटेरियल। भैया चाय बनाने के लिए चाय पत्ती चाहिए बढ़िया, चाय अच्छी नहीं होगी तो क्यों आएगा, अदरक चाहिए होगी, इलायची चाहिए होगी, समझ रहे हो, गुड़ चाहिए होगा। किसी को गुड़ वाली चाय पसंद है, किसी को शक्कर वाली, किसी को शुगर फ्री वाली, तो शुगर फ्री भी खरीदनी पड़ेगी। दूर की सोचो, छोटा धंधा नहीं करना हमने, समझ में आई। और चाय के साथ किसी को कॉफी भी पसंद आएगी, कोल्ड कॉफी भी पसंद आएगी, तो उसका भी सामान खरीदना पड़ेगा। एंड मोर ओवर आपको ब्रेड, सैंडविचेस ये सब बनाना भी है, तो सब्जियां भी खरीदनी पड़ेंगी। चलो सबसे ऑब्वियस बात है, एक चाय फाय कैफे का सबसे बड़ा इंग्रेडिएंट तो चाय होगा, और चाय में सबसे बड़ा इंग्रेडिएंट होता है चाय पत्ती। दूध तो डेली आएगा। हम चाय पत्ती खरीदने दिल्ली के चावड़ी बाजार में गए, खारी बावड़ी के अंदर, जहां पर ड्राई फ्रूट चाय पत्तियां बहुत सारी मिलती है। चलो हम असम चले गए, कहीं भी चले जाओ, आप रॉ मटेरियल खरीदने कहां चले गए? एक पर्टिकुलर होलसेल मार्केट में, और वहां पर आपने दस लाख रुपए का, टेन लाख रुपीस का माल पैक करवा लिया। जब आप माल पैक करवा रहे थे तो वहां आपको श्याम दिखा, और श्याम कौन था? जो science and fun में तुम्हारे साथ पढ़ाई करता था। लेकिन अब वो क्या कर रहा है? चाय पत्ती का बिजनेस कर रहा है पापा का। तो आपने उसको कहा, यार देख हमारे तो पुराने रिश्ते हैं, USHANK SIR के साथ पढ़ाई करते थे हम लोग यार, तो यार कुछ तो डिस्काउंट दे दे। कहता भाई मैंने कल ही ज्वाइन किया है।
मेरे जो पापा है ना वो तेरे जैसे नहीं है, तेरे पापा जैसे नहीं है, मारेंगे अलग, तो डिस्काउंट नहीं दे सकता। हाँ, लेकिन इतनी मेरे पास अथॉरिटी है कि मैं तेरे को तीन महीने का उधार दे सकता हूं। उसने कहा यार नेकी और पूछ पूछ, तो यार मुझे उधार दे दे। तो ये थ्री मंथ्स का उन्होंने क्या दे दिया बेटा, उधार। उधार को आज के बाद क्या बोलोगे, क्रेडिट। क्रेडिट कार्ड होता है ना, खर्च आज करो पे बाद में करना है, तो उधार पे दे दिया। उधार मतलब क्रेडिट। ठीक है प्यारे बच्चों, समझ में आया? ओके। इसके बाद और सारी चीजें ले लो, एसी खरीद लो यार, फिर एक कंप्यूटर भी ले लेना, लैपटॉप वगैरह। उसके बाद क्या चाहिए होगा भाई, थोड़ा खर्चा एडवर्टीजमेंट में लगाना पड़ेगा, एक बैंक अकाउंट खोलना पड़ेगा जहां पे पेटीएम हो सके। भाई मेरा बैंक अकाउंट तो है राम का, लेकिन चाय फाय कैफे का भी तो होना चाहिए, तो वहां पे बैंक अकाउंट खोल लिया। उसके बाद और क्या चाहिए होगा बताओ भैया बिजनेस खोलने के लिए? एडवर्टीजमेंट हो गया, बैंक हो गया, कंप्यूटर, कैमराज लगवा लो, कैमराज लगवा लो, ठीक है जी, एटसेट्रा। और बतेरा आपको सामान यहां पर खरीदना पड़ेगा। अच्छा, लेबर भी चाहिए होगी आपको। आपको क्या चाहिए होगी प्यारे बच्चों, लेबर चाहिए होगी, स्टाफ चाहिए होगा जो चाय बनाएगा, जो सर्व करेगा, समझ रहे हो? ये सारी की सारी चीजें आपको यहां पर देखने को मिलेंगी। तो अब आज हमारा उद्घाटन का दिन है और हमारा बिजनेस स्टार्ट हो गया। तो इस एग्जाम्पल को आपने दिल के करीब रखना है। आप इसको एग्जैजरेट कर सकते हो, सोच सकते हो, चीजें ऐड कर सकते हो, जितना क्रिएटिव हो गए उतना बढ़िया से सारी चीजें समझ में आएंगी। तो आज की क्लास के अंदर हम सीखने वाले हैं दो चार पांच टर्म्स, और अगले लेक्चर से हम और ज्यादा, तो ये टोटल पूरा का पूरा ये जो श्रृंखला है दो से लेकर तीन लेक्चर्स में आएगी। आपको सब देखना है और फिर आगे बढ़ना है, ठीक है जी। तो अब हमारा जो पहला, पहला जो टर्म आता है वो आता है कैपिटल। क्या है कैपिटल? कैपिटल मतलब पूंजी। The amount invested by the owner in business is known as capital. Highly fluctuable. देखो एट अ पर्टिकुलर टाइम, जैसे फॉर एग्जांपल आज से 16 साल पहले जब मैंने ओएसआर एकेडमी की शुरुआत की थी प्यारे बच्चों, 18 मार्च का वो दिन मैं आज भी नहीं भूलता। मेरी जीवन पूंजी थी जो मैंने होम ट्यूशन से कमा कमा कर जो सेविंग की थी वो थी लगभग लगभग 18,000 समथिंग। वो सारी की सारी मैंने वहां पर फूंक दी थी। आज आप मुझे देख नहीं पा रहे हो हमारे ऑफलाइन सेंटर्स को, लेकिन बेटा इस कमरे की औकात 18,000 से कहीं ज्यादा, ये स्क्रीन उससे महंगी है बेटा। तो क्या अब हमारी ओएसआर एकेडमी की या science and fun की जो कैपिटल है वो सेम है? Answer is no. आप अपने पिताजी से पूछना अगर वो बिजनेस करते हैं तो जरूर उनकी एक स्ट्रगलिंग स्टोरी रही होगी बेटा, एक छोटी सी जगह से शुरुआत की होगी, जो इन्वेस्टमेंट रही होगी मान के चलते हैं 20,000 रुपया, आज वही चीज 20 लाख या 2 करोड़ या 2.5 करोड़ या 20 करोड़ रुपए की हो चुकी होगी बच्चों।
कहानी क्या है? चीजें ग्रो करती हैं। अब क्या होता है, हम अपने अठारह हजार मैंने लगाया, बच्चों को पढ़ाया, पैसा आया। अब सारा पैसा मैं घर लेकर नहीं गया, कुछ लेकर गया। मोटा पैसा मैंने बिजनेस में ही री इन्वेस्ट कर दिया। कभी एसी खरीद रहा हूं, कभी बेंचेस खरीद रहा हूं, कभी पड़ोस वाली प्रॉपर्टी खरीद ली, कभी ऊपर वाली प्रॉपर्टी खरीद ली, एक्सपेंशन, फिर एक और ब्रांच खोल दी, एक्सपेंशन एक्सपेंशन एक्सपेंशन। वो कैसे होता है? आप ही का दिया हुआ पैसा जब हमारे पास आएगा और हम उसको ढंग से यूटिलाइज करेंगे। मान लो अठारह हजार रुपए लगा के जो पैसा मेरे पास आया वो मैं घर ले जाता और मैं गाड़ी खरीद लेता, मैं घर का सोफा खरीद लेता, मैं अपनी मम्मी को कहीं और भेज देता दूर, भैया जाओ ऐश करो, गोवा चले जाओ, कहीं चले जाओ, भैया तुमने मेरे लिए बहुत स्ट्रगल किया है। लेकिन वो पैसा मैं बिजनेस में ना लगाता तो मेरा बिजनेस ग्रो नहीं करता। उल्टा भी हो सकता है, दो करोड़ रुपए चाय फाय कैफे में लगाए, क्या पता ना चले, पैसा आया ही नहीं, दुकानें बर्बाद भी तो होती हैं, तो वो कम भी हो सकता है। दो करोड़ में बिजनेस खोला था, आज सारा बेच रहे हैं तो पचास लाख नहीं मिल रहा मशीनों का, ऐसा भी होता है। तो ये हाईली फ्लक्चुएबल। तो जितना ज्यादा देखो, ऑब्वियस सी बात है, चीजें छोटे स्केल से शुरू होके जाएंगी ऊपर। तो at a particular time, today is what, क्या है डेट आज? ट्वेंटी नाइन्थ अप्रैल, उनतीस अप्रैल को ओएसआर एकेडमी की कैपिटल कितनी है? मान लेते हैं सौ रुपया। क्या वो इकतीस को भी होगी? क्या वो पांच मई को भी होगी? आंसर इज नहीं, बढ़ भी सकती है, कम भी हो सकती है। क्या पता पांच मई को मैं एक और ओएसआर एकेडमी, एक और प्रॉपर्टी खरीद लेती जहां पर और क्लासेस स्टार्ट हो जाए, तो बढ़ गई, है ना, ठीक है ना। तो चीजें फ्लक्चुएट होंगी। तो क्या लिखा है? The amount invested in business by its owners, owner मतलब एक भी हो सकता है, मल्टीपल भी हो सकते हैं अगर आप पार्टनरशिप का काम कर रहे हो। At a particular time, this term is very important, particular समय पर, क्योंकि हाईली फ्लक्चुएबल होती है, हाईली फ्लक्चुएबल। राम के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचो, दो करोड़ से पहला आउटलेट शुरू किया है, क्या एक पर रुकेगा? नहीं रुकेगा, और, और खोलेगा। जब वो और खोलेगा तो उसका बिजनेस क्या हो रहा है? एक्सपैंड हो रहा है। धीरूभाई अंबानी जी ने जो बिजनेस शुरू किया था, तो अनिल अंबानी जी ने, मुकेश अंबानी जी ने, खैर मुकेश अंबानी जी ने उसको क्या कर दिया बेटा? और बढ़ा दिया। इलॉन मस्क की नेटवर्थ बढ़ती जा रही है, टेस्ला कंपनी की नेटवर्थ बढ़ती जा रही है, रिलायंस इंडस्ट्रीज की नेटवर्थ बढ़ती जा रही है। नेटवर्थ का मतलब क्या होता है बेटा? कैपिटल ही होता है। आप गूगल पर सर्च करते हो ना नेटवर्थ ऑफ फलाना ढिमकाना, तो नेटवर्थ का मतलब क्या है? Capital. Net worth of business यानी कितना पैसा उसके अंदर इन्वेस्टेड है। अब वो लेना देना नहीं है कि वो पैसा कहां से आया है, इन्वेस्टर ने डाला है, आपको कहीं पा गया, आपका खुद का था। कहते हैं ना बूटस्ट्रैप कंपनी, आजकल नया नया आ रहा है नाम भाई, हमारे टाइम पे नहीं होता था। बूटस्ट्रैप कंपनी यानी मैंने खुद का, जैसे ओएसआर एकेडमी आज की डेट तक बूटस्ट्रैप है, यानी मेरा ही पैसा लगा हुआ है, सिंगल जने का।
मत बोलना आशु सर का, ठीक है, हम दोनों का लगा हुआ है, लेकिन लीगली मेरा लगा हुआ है क्योंकि ऑन पेपर मैं उसका मालिक हूँ, Ashu sir science and fun के मालिक है, अलग मैटर है। तो हमने कहीं से इन्वेस्ट नहीं, हमने कहीं से एक रुपया नहीं उठा रखा, एक रुपए का लोन नहीं है, समझ रहे हो? तो कहानी यहां पर क्या है, कैपिटल। अब मुझे बताओ चाय फाय कैफे की कैपिटल कितनी थी? आंसर इज 2 करोड़ रुपया। 2 करोड़ क्यों? क्योंकि 50 लाख तो खुद के थे, 1.5 करोड़ मैंने कहा ना कहीं से भी आया हो, बिजनेस को लेना देना नहीं, चाय फाय कैफे को लेना देना नहीं है कि पैसा कहां से आया, ठीक है, उसमें से 1.5 करोड़ रुपए भी देना है, 10 लाख रुपए भी अभी और देना है, लेकिन कैपिटल कितनी इन्वेस्टेड है बेटा? 2 CR। बात समझ में आ गई? चलें, ओके, हाईली फ्लक्चुएबल। तो जो पूंजी आप इन्वेस्ट करते हो बिजनेस में उसको आप कैपिटल कहते हो। फिर अगला टर्म आता है प्यारे बच्चों, लाइबिलिटी। लाइबिलिटी तो मतलब समझते होगे ना, लाइबिलिटी मतलब बोझ, कर्ज, उधार। जो पैसा कंपनी को, बिजनेस को, फर्म को, फर्म समझते हो ना, बिजनेस, चाय कैफे, OSR academy, Reliance industries, तो इसको जो बाहर मार्केट में पैसा देना है, आउटसाइडर्स को जो पैसा देना है, जो इनके सर पे बोझ है, वो होती है बेटा लाइबिलिटी। वो क्या होती है प्यारे बच्चों? Liability. The amount which a business owes, owes मतलब पेबल, जो देना है टू आउटसाइडर्स। ऑफलाइन में मैं ये एग्जांपल ले रहा था, वहां पे बैठा था हर्ष बच्चा, यहां राम लिखा है, वहां वहां लिखा था हर्ष। तो मैंने बच्चों से पूछा बेटा हर्ष की यानी जो चाय फाय कैफे है उसकी लाइबिलिटी क्या है? तो सारे बच्चे क्या पत, क्या आ, सारे बच्चों ने ये बोलना शुरू कर दिया, सर 1.5 करोड़ रुपए तो पापा के और 10 लाख रुपए उस श्याम बच्चे के जो दोस्त था उसका। तो मैंने कहा देखो इसने तुम्हारे पापा को आउटसाइडर बना दिया, खुंदक में आ गया हर्ष, तुम भी आ जाओगे। आज राम को पता चल जाए कि मैं कह रहा हूं कि तेरे पापा आउटसाइडर हैं, कोई भी भौचक्का रह जाएगा। लेकिन क्या वो आउटसाइडर हैं? आंसर इज यस है। मोस्टली हम लोग सोचते नहीं, पापा आउटसाइडर है, एक ही जना इनसाइडर है, वो कौन है? खुद राम। समझ रहे हो? ओएसआर अकेडमी में एक ही जना इनसाइडर है, वो कौन है? मैं हूं। थोड़ा सा आगे बढ़ोगे तो मैं भी आउटसाइडर ही हूं वैसे तो, लेकिन आज पढ़ाने के लिए तो मैं ही कौन हूं? इनसाइडर। बाकी सारे कौन है? आउटसाइडर। मैंने अपनी मां से लोन लिया होगा तो मेरी मां भी कौन है बेटा? आउटसाइडर। मैंने अपनी बीवी से लिया हुआ है, वो भी कौन है बेटा? आउटसाइडर। जैसे राम ने अपने पापा से लिया तो वो भी कौन है बेटा? आउटसाइडर। तो यानी राम की टोटल लाइबिलिटी कितनी होगी बेटा? 1.5 करोड़ रुपए तो वही हो गई सीधी सीधी जो पापा से लिए थे, और 10 लाख रुपए क्या हो गई जो उसने शाम से उधार पर माल खरीदा था रॉ मटेरियल का। तो टोटल लाइबिलिटी हो गई 1.6 करोड़।
दो करोड़ के बिजनेस में 1.6 करोड़ का तो क्या है उसके ऊपर बोझ है, कर्ज है। बात समझ में आ गई? ठीक है जी, इट्स अ फाइनेंशियल बर्डन। अब इसको हम क्या कहते हैं बेटा? डेट भी कहते हैं। क्या कहते हैं? डेट। कि मेरे ऊपर डेट कितना है, आप कह सकते हो चाय कैफे के ऊपर डेट कितना है, डेढ़ करोड़, 1.6 करोड़। तो रोज छोटे छोटे शब्द हैं, इसको लिस्ट बनाओ, पढ़ो, सोचो कि आपके ऊपर कितना डेट है, आपके पापा के ऊपर कितना डेट है। भगवान ना करे हो, लेकिन होता है यार, मेरे ऊपर भी है, सबके ऊपर होता है, हर बिजनेसमैन के ऊपर होता है। आगे आगे पता चल जाएगा आपको, होता है और होना चाहिए, होना जरूरी है। ठीक है, बात की बात। तो आपके ऊपर कितना डेट है पूछो पापा से, जस्ट पढ़ाई के लिए। पापा लपड़ ना मार दें, तू कौन होता है मेरे बिजनेस में दखल अंदाजी करने वाला, ठीक है ना। Just for knowledge, yes you can ask, okay. अच्छा, इसके दो टाइप होते हैं, आगे जाकर दो टाइप और आएंगे, लेकिन बेसिक स्टडीज पढ़ते वक्त दो ही टाइप है। पहला है बेटा करंट, दूसरा है नॉन करंट। कम शब्दों में बता दूंगा। करंट लाइबिलिटी वो लाइबिलिटी है जो एक साल के अंदर पे करनी है। शाम का दस लाख रुपए, उसने तीन महीने का उधार दिया था। ऐसी, ऐसा बोझ जो आपको एक साल के अंदर अंदर पे करना है। हमारे इकोनॉमिक्स में, बीएसटी में, accountancy में करंट का मतलब होता है एक साल। Short term period is one year, okay. Liquid period, जो लिक्विड वर्ड आएगा यानी तुरंत, यानी विद इन अ मंथ और अ वीक, ठीक है ना। तो करंट लाइबिलिटी वो लाइबिलिटी होती है, ऐसा पैसा जो आपको एक साल के भीतर ही पे करना है, उसको बोलते हो करंट लाइबिलिटी, ठीक है जी। फॉर एग्जांपल टेन लाख जो आपने रॉ मटेरियल का श्याम को देना था, तो क्या है liability which we have to pay within a year, okay. Non current उल्टा, जो हम एक साल के बाद भी पे कर सकते हैं, करनी है ऐसा नहीं है। पापा का डेढ़ करोड़, इतनी चाय चल गई, इतनी चाय बिक गई कि पापा का डेढ़ करोड़ रुपए छह महीने में दे दिया। भाई पैसे आएंगे, मैं बैंक जाता हूं लोन लेने के लिए बीस साल का, कि मुझे बिजनेस लोन दे दो, बीस साल में चुका दूंगा। मेरा छह महीने में बिजनेस इतना बूम कर गया कि मैं पैसे भाई लो मुंह पे मारो अपने पैसे, समझ रहे हो। लेकिन मैंडेटरी नहीं था छह महीने में देना, आप एक साल के बाद भी पे कर सकते थे, आपके मतलब बीस साल है। पापा ने क्या कहा, एक साल बाद भी दे दियो, दो साल बाद दे दियो, तीन साल बाद दे दियो। तो वो पैसे जो आप बाद तक भी दे सकते हो उसको आप क्या बोलोगे, नॉन करंट लायबिलिटी। जल्दी नहीं है। ऐसी लायबिलिटी जो आप एक साल के बाद भी पे कर सकते हो, विच वी कैन पे। एक साल के पहले आ जाए तो दे देना, लेकिन एक साल के बाद भी दे सकते हो। फॉर एग्जाम्पल डेढ़ करोड़ पापा का, अभी फिलहाल यही है। आगे जाकर एग्जाम्पल और बड़ा होगा, जब हम और एक्सपेंड करेंगे और आउटलेट खोलेंगे, पैसा इन्वेस्टर से भी उठाएंगे, धीरे धीरे आप मेरे साथ पूरे साल जुड़ जाओ, पूरे साल जुड़ जाओ। ऐसा एग्जाम्पल एलिवेट कर दूंगा कि चाय फाय कैफे के सपने देख लोगे तुम, ठीक है जी, ओके जी। फिर तीसरा शब्द आता है बेटा, which is last term of today. ये आज का आखिरी शब्द होगा।
लेकिन इसको समझाने में भी पंद्रह मिनट लग जाएंगे। एसेट क्या है? देखो, एसेट वो चीज है जो आपको पैसा बना कर देगी, वेदर टेंजिबल और इनटेंजिबल। टेंजिबल मतलब वो जिसको आप छू सको, जिसका एरिया है, जिसका मास है। कुछ ऐसी चीजें होती है जिसको आप छू नहीं सकते, जिसका एरिया नहीं होता, जिसका मास नहीं होता, लेकिन वो भी आपको पैसा कमा कर देती है। हर चीज जो पैसा, जैसे मैं एग्जांपल कहता हूं, मेरे ना सामने बेंचेस पड़े हुए हैं इस समय, क्योंकि मैं अपने ऑफलाइन सेंटर के स्टूडियो से भी ये लिए रिकॉर्ड कर रहा हूं। मेरे सामने बेंचेस हैं, या मेरा कैमरा है, या ये कह लो ये जो ये मैंने सो कॉल टीवी लगा रखा है, क्या ये मुझे पैसा बना कर दे रहा है? आंसर इज यस. मैं आपको रिकॉर्ड करके दूंगा। देखो प्रैक्टिकल, दिल पे नहीं लेनी बात, आपको प्रैक्टिकल। जो बंदा कॉमर्स का टीचर आपको पैसे के बारे में सोचने पे मजबूर नहीं करना ना, तो भैया उसे पढ़ना बंद करो, क्योंकि कॉमर्स का दूसरा मतलब ही पैसा है बेटा। इकोनॉमिक एक्टिविटी को नापना तोलना इज कॉमर्स. तो ये जो मैंने कैमरा फिट कराया है, ये जो मैंने टीवी लगवाया है, ये जो पांच सात लाख रुपए का ये जो मैंने सेटअप लगाया, क्यों कहा कि मैं पैसा कमा सकूं। यहां से मैं आपको वीडियो रिकॉर्ड करके दूंगा वाईटी पे। बोलो सर वाईटी पे पैसा, वाईटी पे पैसा मिलता है। लेकिन आप मेरा इस कोर्स, इसको देखकर, मेरे एंथो को देखकर, मेरे पढ़ाने के तरीके को देखकर, आप हो सकता है मेरा पेड कोर्स ले लो, हाँ तो मुझे पैसा दोगे आप। या यहां से क्लासेस लाइव भी तो पेड कोर्स में जाती हैं बेटा, इसी स्टूडियो से, तो वहां तो मुझे पैसा मिल रहा है। या जो बेंचेस मेरे पास पड़े हुए हैं, इस पे बच्चा बैठता है तो पैसे देकर बैठेगा, बिना पैसे दिए नहीं बैठ पाएगा। आपके चायफे कैफे में जो स्टूल पड़ा हुआ है, जो सोफा लगा हुआ है, जिस रेस्टोरेंट में सोफा लगा हुआ है, वहां बैठने के पैसे लगते हैं। तो रेस्टोरेंट ओनर महंगे से महंगा सोफा लगाएंगे, आपको कंफर्ट देंगे, ज्यादा से ज्यादा पैसा लेंगे। लेकिन जिस सोफे पे मेरे घर के बच्चे कूदते हैं, जिस बेड पर मैं सो रहा हूं, क्या वो मुझे पैसा दे रहा है? Answer is no. तो पहली बात तो हमको सोचना ही बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से। तो बिजनेस में लगा हुआ हर एक चीज, मेरे यहां पर पंखा लगा, लाइट लगी है, कैमरा है, डेस्कटॉप है, ये टेबल है, ये ईयरफोन लगे हुए हैं, और ये ट्यूबलाइट लगी हुई है, एसी लगा हुआ है, पंखा है, कैमरा है, बेंचेस है, बिल्डिंग है, लैंड है, ये सारी की सारी चीजें मेरा क्या है? ओएसआर अकेडमी का क्या है, science and fun का क्या है? एसेट है, क्योंकि ये मुझे पैसा बना कर देगा। यहां पर कोई भी चीज बिना पैसा कमाने के लिए रखी नहीं गई। क्यों लाऊं? आज कोई बोले यार ऐसा करो यार सोफा लगवा दो यहां पर, अरे क्यों लगाऊं सोफा? वो थोड़ा ना पैसा कमा कर देगा मेरे को। बेड थोड़ा ना ले आऊंगा मैं ऑफिस में, पैसा थोड़ा ना कमा कर देगा। मेरा घर, ये वाला टीवी मुझे पैसा कमा के दे रहा है, घर वाला टीवी मुझे कुछ कमा कर नहीं दे रहा। कुछ भी देख लो, आईपीएल भी देख लो, कुछ भी देख लो, कोई पैसा नहीं आएगा मेरे घर पे। लेकिन इसको पूरे दिन भी चला लूंगा। होता नहीं है तुम्हारे घर में? मेरे यहां पर ऑफलाइन के अंदर सुबह ग्यारह बजे एसी चालू हो जाते हैं, चल भी रहा हो ना, मुझे कोई टेंशन नहीं है। उस रूम में चल रहा है, कोई है या नहीं है, ठीक है, कोई बात नहीं, तो मुझे पैसा कमा कर दे रहा है। बच्चे बैठे हुए हैं, दो बच्चे बैठे तो भी एसी चल रहा है, बीस बैठे तो भी एसी चल रहा है, हमें कोई लेना देना नहीं, क्योंकि तुम पैसा दे रहे हो इसका भाई चलाने का। लेकिन मेरे घर के अंदर अगर फालतू एसी चलता है ना, जब मैं छोटा था फ्लाइंग चप्पल ऑन द वे आती थी, तुम्हारे घर में भी आती होगी कि बिजली का बिल कौन भरेगा, समझ रहे हो? बाथरूम की लाइट खुली छोड़ाओ, एसी तो बहुत दूर की बात, बाथरूम की लाइट खुली छोड़ाओ तो फ्लाइंग चप्पल ऑन द वे, समझते हो? क्योंकि वो एसेट नहीं है। पापा ऑफिस में ये काम बात नहीं बोलते होंगे, पापा यहां पर बोलते हैं आपको घर पे, क्योंकि उससे पैसा नहीं बन रहा। तो असेट क्या है? Asset are the properties, tangible भी इंटेंजिबल अभी आएंगे, owned by the business. They are economic resources of the business. In other words, anything which we enable the firm to get economic benefits, जो पैसा कमा कर देगा in the future और presently भी, आज भी देगा फ्यूचर। जैसे बेंचेस हैं, मुझे आज भी फायदा देंगे, फ्यूचर में भी देंगे। जो चाय पत्ती मैंने खरीदी, जो दूध मैं खरीदूंगा, जो अदरक मैं खरीदूंगा, समझो हर वो चीज क्या है बेटा, मेरा एसेट है जो मुझे पैसा कमा कर देगी। ठीक। For example, for example land, building, machinery, furniture. Stock क्या होता है? गुड्स। स्टॉक क्या होता है? जो रॉ मटेरियल आप खरीदते हो ना, फिनिश गुड्स। फॉर एग्जाम्पल आपकी दुकान के अंदर, आपके चाय फाय कैफे के अंदर चाय पत्ती तो रॉ मटेरियल है, अदरक है, अजवाइन है, अजवाइन डालते हो चाय में? नहीं डालते। काली मिर्च, चलो जो भी डाला आपने, जो चाय बनाने का सामग्री है या जो सैंडविचेस बनाने की सामग्री है वो तो हो गया, लेकिन पेप्सी भी तो रखोगे अपने वहां पर, कोक भी तो रखोगे, मिरिंडा भी तो रखोगे, समझ रहे हो? अमूल कंपनी का आइसक्रीम भी रखी हुई है आपने वहां पर, मान लेते हैं यार, मान लेते हैं ना, समझ में आ रही है बात? तो कहानी यहां पर यह है, कहानी यहां पर यह है, कहानी यहां पर यह है कि वो चीज या तो वो रॉ मटेरियल की फॉर्म में हो, या जो आपने सीधा पेप्सी कंपनी से खरीद ली, अपनी कमीशन रखकर बेच देते हो, अमूल कंपनी से खरीद ली, कमीशन रखकर बेच देते हो, तो वो भी आपका क्या है, गुड्स है, यानी स्टॉक है जो बेचने के लिए रखा, वो भी तो आपको पैसा कमा के देगी। यार आप घर के अंदर अमूल आइसक्रीम लेकर आते हो, कोई पैसा बनाकर नहीं देगी, लेकिन जो रेडी वाला अमूल आइसक्रीम खरीद रहा है वो उसको पैसा भी, उसकी रेडी भी पैसा बनाकर दे रही है, अंदर पड़ा हुआ माल भी पैसा बनाकर दे रहा है। मेरे घर में जो चाय पत्ती है मुझे कोई पैसा कमा कर नहीं दे रही, लेकिन जो मेरे चाय फाय कैफे में बहुत सारी चाय पत्ती पड़ी है मुझे पैसा कमा कर देगी। स्टॉक, डेटर्स आएंगे, क्या होते हैं बात की बात है, ठीक है ना। ये सारे के सारे बेटा मेरा क्या होते हैं, एसेट होते हैं। क्लियर है? टाइप्स पर आते हैं। इसके टाइप्स होते हैं, पहले तो नॉन करंट असेट, ऐसे असेट जिसको बेचना नियत नहीं होती, हमारी नीयत नहीं है उसको बेचना। आज कोई भी आएगा मेरा बेंच खरीद नहीं सकता। आप कभी भी किसी आलू वाले से ये नहीं पूछा होगा भैया रेडी कितने की दी, कभी भी किसी मॉल में जाकर ये नहीं बोला होगा भैया ये, ये जो लाइटें लगी हुई ये कितने की दी, या किसी गारमेंट शॉप में जाकर वो नहीं देखा होगा कि भैया ये जो बॉडी बिल्डर भैया खड़ा है या जो वो दीदी की डमी आपने लगा रखी है वो कितने की दी, कभी भी नहीं बोला होगा तुमने भैया ये टेबल कितने की दी। आप गारमेंट शॉप पे जाकर शर्ट मांगते हो, टी शर्ट मांगते हो, जीन्स मांगते हो, निक्कर मांगते हो, टी शर्ट मांगते हो, लेकिन कभी उसकी टेबल नहीं मांगी, कभी उसकी बॉस चेयर नहीं मांगी, भैया जिस पे बैठ रहे हो वो कितने की दी, ऐसा तो नहीं है ना, क्योंकि बिकाऊ है ही नहीं। यहां पर लगी हुई हर एक चीज, चलो मेरा तो सर्विस सेक्टर हो गया, आप एक मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर पर भी चले जाओ, मशीनरी बिकाऊ नहीं है। कोई भी करोड़पति आकर ये नहीं बोलेगा भैया मशीनरी कितने कितने में बेच दूंगा। कोई बच्चा आकर यहाँ ये नहीं बोल सकता भैया एसी आपको बहुत ठंडा करता है यार, ये कैमरा बड़ा जबरदस्त है, मैं अपनी शादी की वीडियो इससे शूट करना चाहता हूं तो मुझे बेच दो। क्या मैं बेचूंगा यार, मेरा काम रुक जाएगा। एक बेंच आज टूट जाए मेरा काम रुक जाएगा भाई।
तो ये प्रॉपर फंक्शनिंग के लिए है। एसी लगाना, पानी ठंडा करने की मशीन लगाना कि बच्चे आए, एसी ना हो, 25 बच्चे यहाँ बैठेंगे, 50 बच्चे यहाँ बैठेंगे, पसीना पसीना हो जाएंगे, गर्मी हो जाएगी, तो पढ़ाई कैसे होगी। तो ये प्रॉपर फंक्शनिंग के लिए है। कभी कभी तो क्लासों में दो दो एसी, इस, इस रूम में दो दो एसी लगे हुए हैं, किसी किसी में तीन तीन एसी लगे हुए हैं। क्यों लगे हुए हैं? प्रॉपर फंक्शन। हमें लगता है यार अभी नहीं, पहले तो लगता था एक से काम हो जाएगा, लेकिन प्रॉपर फंक्शनिंग नहीं हो पा रही है, तो एक और लगवाओ यार। क्यों लगवाओ? क्योंकि यही तो मुझे पैसा कमा के देंगे। और घर में क्या कहते हैं, सारे एक ही कमरे में सो जाओ यार, एक ही चलाना पड़ेगा, समझ रहे हो? तो ये सारे मेरे एसेट है और इनको बेचना हमारी नीयत नहीं है, और ये हमारा साथ लंबे समय तक देते हैं। जैसे ये बेंचेस हैं, पिछले सात साल से यहीं पड़े हुए हैं और मुझे ऐसा लगता है आने वाले सात साल भी यहीं पड़े रहेंगे। ये एसी चार साल पुराना है, आने वाले दो तीन साल और मेरी मदद करने वाला है। ये जो स्क्रीन यहाँ पे लगी हुई है दो साल पुरानी, आने वाले दो चार साल पांच साल और मेरी मदद करेगी। तो ये सारे बेचने की नीयत नहीं है और मेरा साथ कई समय तक देंगे। इसको बोलते हैं नॉन करंट एसेट। पढ़ लेंगे, ओके ओके। फिर एक होता है बेटा, इनके दो प्रकार आते हैं, टेंजिबल और इंटेंजिबल। टेंजिबल एसेट कौन से होते हैं? जिनको आप छू सकते हो, जैसे बिल्डिंग हो गया, लैंड हो गया, मशीनरी हो गया, ये सारे के सारे मेरे टेंजिबल होते हैं। ये तो आपने पढ़ लिया। लेकिन इनटेंजिबल एसेट भी नाम की कोई चीज होती है। एग्जाम्पल के तौर पर मैं बूढ़ा हो जाता हूं, ठीक है, मैं बूढ़ा हो गया, मैं ओएसआर अकेडमी बंद कर रहा हूं। आप आते हो, कहते हो सर हमें बेच दो। मैंने कहा ले लो। कहता बताओ कितने का सामान है, सब कुछ बताओ। मैंने देखा लैंड जमीन देखी, मैंने कहा बीस करोड़ रुपया दे दो। आपने कहा ठीक है। आपने बीस करोड़ का चेक काट दिया, मैंने ले लिया, मैं चला गया। चार दिन बाद मैं पार्क की तरफ जा रहा था बुड्ढों के साथ ताश खेलने के लिए। अब उस उम्र में क्या करूंगा, बीस करोड़ भी तो आ गए मेरे पास। तो मैं वहां जा रहा था और वहां पर देखा कि अभी भी ओएसआर अकेडमी लगा हुआ है। मैं कहा चल अपने बच्चे से मिलता जाऊं आपको। तो मैं ऊपर गया, आप अपनी बॉस चेयर में बैठ के ना नोट गिन रहे थे, बच्चे एडमिशन ले रहे हैं। मैंने आपसे पूछा, मैंने कहा भाई बेटा, भाई नहीं बेटा, आपने नाम अभी तक नहीं हटाया ओएसआर अकेडमी। तो कहते नहीं सर नाम तो मैं यही रखूंगा। मैंने कहा ठीक है बेटा, पचास करोड़ रुपए और, और, और दे दो, मतलब कुछ एक अमाउंट और दे दो। आपने बोला क्यों? मैंने कहा बेटा अगर ये बोर्ड हटा दोगे ना तो बच्चा नहीं आएगा आपके पास। तो इस नाम की एक कीमत है, science and fun नाम की एक कीमत है। शाहरुख खान जहां लग जाता है ना, चीजें वैल्यू बढ़ जाती है। समझ रहे हो क्या कह रहा हूं? ब्रांड की एक वैल्यू होती है। आज मैं अपने इंस्टीट्यूट के बाहर मैकडोनल्ड का एम लिखवा दूं, अंदर बर्गर मिल रहा हो ना मिल रहा हो, भीड़ आएगी कि नहीं आएगी? या आज मुझे बर्गर बेचने हैं, मैकडी का नाम लेकर बेचूं तो ज्यादा बिकेंगे या उशांग बर्गर वाला? कॉमन सेंस है। तो लोग फ्रेंचाइजी तभी तो खरीदते हैं कि वो अपना नाम ना इस्तेमाल करके चला चलाया नाम उसको मिल जाएगा, ऑलरेडी चला हुआ नाम मिल जाए तो मजा आ जाएगा। तो इसको बोलते हैं इंटेंजिबल एसेट, कॉपीराइट्स, पेटेंट्स। जैसे फॉर एग्जांपल एक साइंटिस्ट ने आविष्कार किया, अब उसका पेटेंट उसके पास है, तो वो उसका क्या इंटेंजिबल एसेट है। केएफसी की चिकन बनाने की आपकी जो जो इंग्रेडिएंट्स डलते हैं वो भी क्या है, पेटेंट करा रखा, छुपा के रखा हुआ, भैया नहीं बताएंगे। आजकल फूड ब्लॉगर कहते हैं हमारा घर का बना हुआ मसाला है, है चाहे पड़ोस की दुकान से खरीदा हो। तो क्या होता है, जैसे कोक बनाने की एक पर्टिकुलर इंग्रेडिएंट का रेशियो है, वो किसी को नहीं पता चलता आज तक, समझ रहे हो। वो क्या है, आविष्कार किया हुआ है। जैसे आईओएस है, एप्पल ने आईओएस बेचा ही नहीं किसी को, खुद का बना रखा है, इसलिए तो फोन महंगे हैं। लेकिन एंड्रॉयड नोकिया ने शायद बनाया था, सबको बेच दिया, और हर एक के पास वीवो हो, शीवो हो, सबके पास क्या है बेटा, एंड्रॉयड है, समझ रहे हो। तो पेटेंट होता है, जैसे फोटोकॉपी बनाने का, मान लो फोटोकॉपियर मशीन का पेटेंट पहले आया था, मित्सुबिशी ने निकाला था शायद, तो उसको पहले चार साल तक तो उसने, उसने अपने पास रखा, फिर अब सारी कंपनियों को बेच दिया। सोनी भी बना रहा है, पैनासोनिक भी बना रहा है, मित्सुबिशी तो बना ही रही है, सब बना रहे हैं, समझ रहे हो। तो पेटेंट होता है। या आपके पास अकाउंट्स की किताब होगी, उसके ऊपर देखो कॉपीराइट, कि आप पायरेसी नहीं कर सकते, उसको प्रिंट कराकर बेच नहीं सकते। ये अगर आप टी एस गरेवाल से पढ़ रहे हो तो सुल्तान चंद जो उसका छापने का राइट उसी के पास है और किसी के पास नहीं है, कॉपीराइट। वो कहते हैं ना मेरा गाना चोरी कर लिया, मेरी फिल्म की स्क्रिप्ट चोरी कर ली, तो क्या होता है, कॉपीराइट रखते हैं बेटा। क्या रखते हैं, कॉपीराइट। जैसे ओएसआर अकेडमी एक ट्रेडमार्क, एक, एक, एक आपकी रजिस्टर्ड फर्म है, कोई और उसको इस्तेमाल नहीं कर सकता। करोगे तो आपसे रॉयल्टी ले लूंगा, मैं आपसे लूंगा, पर बच्चा पढ़ा रहा हूं, मुझे पैसा दे के जाओ। Science and Fun आप नाम इस्तेमाल नहीं कर सकते, करके देख लो एक बारी, देखो लीगल आगे आ जाएगा आपके पास नोटिस, समझ रहे हो वो कहानी क्या है। क्यों? क्योंकि हमने इसका इजाद किया, इसके, इसकी सारी की सारी लीगलिटी हमारे पास है, आपके पास नहीं है, ठीक है ना। अब मैं चाहकर भी मैकडी यूज नहीं कर सकता। तो ये होती है बेटा इंटेंजिबल एसेट, क्योंकि बिकेगा तो पैसा देगा। और आज मैं Science and Fun की वजह से पैसा कमा रहा हूं कि नहीं कमा रहा हूं? इस ब्रांड अगर ये ना लगा होता, कुछ और लगा होता तो पैसा नहीं आएगा मेरे पास। आज बच्चे ओएसआर अकेडमी के नाम से आते हैं। एक समय था, अब तो खैर मैं थोड़ा फेमस हो गया हूं, लेकिन एक समय था कोविड से पहले जब मैं बच्चों से पूछता था कि बेटा मेरा नाम बताओ, तो मैं, मैं कह रहा हूं आउट ऑफ फोर्टी स्टूडेंट पंद्रह बच्चों को मेरा नाम पता ही नहीं होता था। लेकिन मैं उनसे ये पूछता था कि बेटा आप कहां बैठे हो, कहते ओएसआर अकेडमी। तो कहीं ना कहीं वो मेरे से पढ़ने नहीं आए, वो, वो कहाँ है, ओएसआर में आए। आप कभी मैकडी जाकर ये नहीं कहते कि उस दीदी के हाथ का बर्गर खाना है, या वो वाली मैकडी का बर्गर अच्छा है, ये वाली मैकडी का बर्गर अच्छा नहीं है। हम जाते हैं ले लेते हैं। नाइकी, एडिडास, रीबॉक, हम जाते हैं शोरूम से ले आते हैं, वो शोरूम कहीं पर भी हो। हम ये नहीं कहेंगे कि वो भैया के हाथ, जब तक वो भैया नहीं आएंगे या वो दीदी नहीं पहनाएंगे हम नहीं पहनेंगे भैया। वो दीदी पहनाती है वो जूता लंबा चलता है, ऐसा तो नहीं है ना। तो क्या है इंटेंजिबल एसेट, नाम, ब्रांड वैल्यू, ट्रेडमार्क, कॉपीराइट, ठीक है जी, कंप्यूटर के सॉफ्टवेयर हो गए, गुडविल हो गई, ओएसआर की गुडविल है ना जिससे मैं खाना खा रहा हूं, ठीक है ना, क्योंकि मुझे अब उतनी ऐड करने की जरूरत नहीं है, मेरा नाम ही चलता है। ऐसा होता है नाम चलता है यार उसका, तो, तो वो गुडविल है। ये क्या है, इंटेंजिबल एसेट है। फिर आता है करंट असेट, जिसको हम चाहते हैं, जैसे एक था नॉन करंट, नॉन करंट के दो, दो, दो टाइप आ गए, एक आता है करंट। करंट मतलब जिसको हम चाहते हैं जल्द से जल्द बिक जाए, जो हम चाहते हैं जल्द से जल्द कैश में कन्वर्ट हो जाए, जैसे हमारा माल। क्या आप नहीं चाहोगे आपकी सारी चाय पत्ती खत्म हो जाए? क्या आप नहीं चाहोगे आपका सारा दूध खत्म हो जाए आज? क्या आप नहीं चाहोगे जो ये पिज्जा के बेसिस लेकर आए हो सारे पिज्जा बिक जाएं? एक दुकानदार, मोबाइल शॉप वाला या एक किराने वाला रोज सुबह धूप बत्ती अगरबत्ती करता है, अपने सामान को भी सारी धूप बत्ती अगरबत्ती करके दिखाता है। वो क्या चाहता है? सारा सारा सामान बिक जाए। आज मैं किसी दुकान के पास जाऊं, बोलूं मुझे तेरे सामान में जितना सामान है सब दे दे, वो दे देगा, वो मना थोड़ा ना करेगा। मैं बोलूं कि भैया अपना पंखा दे दे, वो मना करेगा। तो करंट असेट वो असेट होते हैं जो हम जल्द से जल्द पैसे में कन्वर्ट कराना चाहते हैं, जिसका सबसे बड़ा एग्जांपल होता है बेटा हमारा गुड्स। यहां लिखा भी होगा कहीं, जो रीसेल पर्पस के लिए होते हैं, जो सबसे बड़ा एग्जांपल होता है गुड्स। गुड्स मतलब दूध वाले के लिए दूध, आलू वाले के लिए आलू, और मोबाइल वाले के लिए मोबाइल, आपके लिए चाय, cold coffee, cold drink, pizza, burger, sandwiches, hot dogs, ये सब आपके लिए क्या है? गुड्स है। आप चाह, आप आते ही दुकान पे इसलिए कि बिक जाए। तो ये सारा क्या है बेटा, जल्द से जल्द कैश में कन्वर्ट कराने वाली चीजें, इसको बोलते हैं हम करंट असेट, जल्दी आ जाए। नॉन करंट बेचने की नियत ही नहीं है भाई, ये तो इसलिए रखा हुआ है कि ताकि बिजनेस स्मूथली चले। समझ में आ गया? ओके, अब एक बिल्कुल इंपॉर्टेंट टर्म मैं आपको बताता हूं। अच्छा, यहां पर लिखता हूं अकाउंटिंग इक्वेशन। क्या लिखता हूं बेटा? अकाउंटिंग इक्वेशन। ये याद रख लेना जीवन भर। हमारे बिजनेस के जितने भी असेट होंगे वो हमारी कैपिटल प्लस लाइबिलिटी के बराबर होंगे। इसको लेकर हम एक चैप्टर भी पढ़ेंगे, पूरे साल आपको यही पढ़ना है। इसको याद रखेंगे, इसके ऊपर चर्चा करेंगे हम, याद रख लेंगे। दो टर्म और पढ़ेंगे, ऑलरेडी पढ़ लिया, पहला तो गुड्स था, गुड्स समझ में आ गया ना। एक आप फर्नीचर बना रहे हो तो लकड़ी, कील, हथौड़ा, और हथौड़ी नहीं, लकड़ी, कील, फेविकॉल, सनमाइका, पेंट, ये सारी चीजें आपका क्या हो गया, रॉ मटेरियल, जिसको आप फिनिश गुड्स में, जो बेड आपने बनाया, जो सोफा आपने बनाया है, क्यों बनाया है? बेचने के लिए बनाया है। चाहे वो रॉ मटेरियल हो, चाहे वो फिनिश गुड्स हो, ये सारा आपका क्या होता है, गुड्स। आप चाहते हो जल्द से जल्द ये बिक जाए। Goods are the physical item of trade that are purchased और मैन्युफैक्चर्ड, या तो खरीदी हो बेचने के लिए। एक दूध की दुकान में जो अमूल दूध होता है वो खुद नहीं बनाता, समझ रहे हो आप अपनी दुकान में पेप्सी नहीं बनाओगे, तो वो आपने खरीदा होगा बेचने के लिए। और पिज्जा आप बनाओगे, चाय आप बनाओगे, कोल्ड कॉफी आप बनाओगे, क्यों मैन्युफैक्चर करोगे? टू बी सोल्ड, बेचने के लिए। For enterprise dealing with home appliance, मान लो एक ऐसी दुकान है जहां पर होम अप्लायंसेस मिलते हैं, टीवी, फ्रिज, एसी एटसेट्रा, उसके क्या हो जाएंगे, गुड्स हो जाएंगे। समझ रहे, समझ रहे हो, ये होते हैं गुड्स। एक और शब्द है बेटा ड्राइंग, लास्ट शब्द है आज का। ड्राइंग क्या होता है? अभी तक ड्राइंग मतलब ड्रॉ करना, यहां पर ड्राइंग का मतलब क्या है? ड्राइंग है द अमाउंट या गुड्स। चलो मैं आपको बताता हूं, ये पढ़ लेना यार, दिल से बताता हूं। मैं सुबह आता हूं, शाम को जाता हूं, तो मेरी पर्सनल नीड्स नहीं है क्या? है नहीं है। तो जो मैं पैसा विड्रॉ करूंगा अपने बिजनेस से, ये बिजनेस किसका है? वो सारा मेरा है। और मैं क्यों चला रहा हूं? कि ताकि मैं अपने फैमिली को अच्छी लाइफ दे पाऊं। और मेरी वाइफ कहती है सुनो जी आती बारी खरबूजे ले आना, तो लानत है मेरे काम करने पर, मैं खरबूजे ना लेके जा पाऊं। तो चालीस रुपए किलो की चीज मैं नहीं खरीद पाता। और सुबह जा रहा हूं ग्यारह बजे, रात को जा रहा हूं घर नौ बजे, तो पंद्रह पंद्रह घंटे बारह बारह घंटे काम करने का तुकी क्या है? मैं चालीस रुपए किलो खरबूजे लेके नहीं जा पा रहा हूं। तो जो अच्छा मैं पैसे लाऊंगा कहां से? मैं तो एक ही काम करता हूं। मैं काम क्या करता हूं? पढ़ाता हूं, ओएसआर एकेडमी चलाता हूं, science and fun चलाता हूं। तो जो पैसा मेरे को मिलता है, मुझे नहीं, ओएसआर एकेडमी को, तो वो ओएसआर के गले में आता है। वहां से जो पैसा मैं अपने घर के प्राइवेट खर्चों को करने के लिए विड्रॉ करता हूं, एक तो है ओएसआर में पड़ा हुआ पैसे से मैं एक एसी खरीद लूं ओएसआर की क्लासरूम में लगाने के लिए, वो ड्राइंग नहीं है। विड्रॉ तो किया, बैंक से विड्रॉ किया, आपने मुझे फीसें भेजी मेरे अकाउंट में, मैंने पच्चीस हजार रुपए का एक एसी खरीद के लगा दिया, वो ड्राइंग नहीं है। लेकिन वही पच्चीस हजार का एसी अगर मैंने अपने घर पे लगा दूं, ओएसआर के बैंक अकाउंट से पैसा निकाल के, या ड्रॉर यानी गल्ला, गल्ला पता होगा ना, गल्ले से पैसा निकाल के, उसको आप क्या कहोगे? ड्राइंग कहोगे। क्या कहोगे? ड्राइंग कहोगे। फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल आपका फर्नीचर का काम है, तो आपके घर में अगर बेड की नीड पड़ेगी तो आप कहां से बनवाओगे? अपनी दुकान से बनवाओगे ना। तो या तो आप पैसा विड्रॉ कर लो पर्सनल नीड के लिए, या तो आप पैसा विड्रॉ कर लो पर्सनल नीड के लिए, या आप सामान भी ले जाओ अपनी दुकान से पर्सनल नीड के लिए, वो भी क्या है बेटा? ड्राइंग है। राम को देखने रिश्ते वाले आए, भाई कमा रहा है लड़का अब तो, तो रिश्ते वाले आए। अब रिश्ते वाले जब आते हैं, समझ रहे हो, तो वहां पर उनको चाय पिलानी पड़ेगी, पिज्जा खिलाना पड़ेगा, तो कहां से मंगवाओगे? अरे अपनी आउटलेट से मंगवाओगे, और कहां से मंगवाओगे? तो बढ़िया चाय बना के नहीं खिलाओगे? तो वहां पे जो सामान आपको गया पर्सनल नीड्स को फुलफिल करने के लिए, वो क्या है बेटा? आपकी ड्राइंग। बीवी का फोन आता है, सुनो जी यार नौ लाख का हार दिला दो। मैंने कहा ठीक है जी, आप आपके लिए तो काम कर रहे हैं, बिल्कुल दिलाएंगे। फर्म से मैंने आठ दस लाख रुपए विड्रॉ कर लिए, अब बीवी को मैंने नेकलेस दिला कर दिया। दिलाना पड़ेगा भाई, बीवी है अपनी है, तो क्या करेंगे उसको? वो क्या है बेटा? ड्राइंग है। जो पैसा आपने बिजनेस से विड्रॉ किया और कहां लगा दिया? घर पे, पर्सनल नीड के लिए। या मेरे घर में आटा दाल चीनी चावल, बच्चों की फीस, वाईफाई, बिजली का बिल कहां से आएगा यार? यहीं से तो आएगा, यही तो काम कर रहा हूं। तो जो पैसा मैं विड्रॉ कर रहा हूं वो क्या? ड्राइंग। ड्राइंग मेरी कैपिटल को कम कर देती है, प्रॉफिट मेरी कैपिटल को बढ़ा देते हैं। तो डेली मेरी कैपिटल बढ़ भी रही है क्योंकि आप मुझे पैसा दे रहे हो, उसमें प्रॉफिट है, और डेली मैं कुछ कुछ पैसा विड्रॉ कर रहा हूं क्योंकि मेरी घर की नीड भी है। तो अब क्या हो रहा है, बढ़ ज्यादा रहा है। अब मैं एक्सपेंड कब करूंगा? जब बढ़ेगा ज्यादा और विड्रॉ कम होगा। बताया था ना स्टार्टिंग में।
लेकिन अगर उल्टा हो जाए, भाई आ रहा नहीं है और मैं विड्रॉ करा जा रहा हूं, भाई नीड तो पूरी करनी पड़ेगी, बच्चों की स्कूल की फीस भरनी पड़ेगी, बीवी को चलो नौ लाख का हार नहीं दिलाऊंगा, खरबूजा तो लेके जाऊंगा। तो ये सारी चीजें अगर मैं विड्रॉ कर रहा हूं, आ नहीं रहा लेकिन जा रहा है, तो उसको क्या बोलोगे बेटा? तो बिजनेस लॉस मेकिंग हो रहा है, लेकिन आपका एक्सपेंड नहीं कर पाओगे। लेकिन अगर प्रॉफिट ज्यादा आ रहा है, आप विड्रॉ कम कर रहे हो, दिन में कमाया बीस हजार रुपये और दो हजार रुपये घर भी ले गया, तो क्या फर्क पड़ रहा है यार, इसलिए तो कर रहे हैं। तो ये सारा क्या है बेटा हमारा आज का सिनेरियो है। इन सारे शब्द को अच्छे से नोट्स बनाएंगे, पीपीटी आपको ऐप पर मिल जाएगी हमारे science and fun के ऐप पर, नीचे लिंक होगा। तो ये आपने यहां पढ़ना है। अगली कहानी यहीं से चालू करेंगे। तो ये तीन लेक्चर्स के अंदर कोशिश करूंगा दो, वरना मैक्सिमम तीन तो जाएगा ही जाएगा, तीन तो होता ही होता है। तीन लेक्चर के अंदर मैं इस चैप्टर को खत्म करूंगा। चैप्टर नहीं है यार, ये इमोशंस हैं, ये भाषा है, इसको सेम कर, इसको पहले सेव करना पड़ेगा अपने अंदर, इतना अगले वाला करोगे उसको सेव करना पड़ेगा, फिर फिर आपको मेरी सारी बातें समझ में आएंगी, उसके बाद जो भी चैप्टर उठा लेंगे। तो ये जर्नी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको अच्छे से देखेंगे, दोस्तों के साथ शेयर करेंगे कि ताकि सारे इसका लुत्फ उठा सके इस अमेजिंग तरीके को, जो कि बहुत इनोवेटिव कह सकते हो, एंगेजिंग तरीका है इसको पढ़ने का। आपका खुद का बिजनेस खोल दिया। तो मिलेंगे आपसे अगली क्लास में, तब तक के लिए bye bye, take care, have a nice day.